मालदीव के जहाजों पर भारतीय नौसेना ने बोला था धावा। मुइज्जू की सेना ने बता दिया सच। खोली पोल maldives में भारत विरोध की एक और नापाक कोशिश फेल हो गई। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मालदीव की सेना ने कहा है कि उनके मछली पकड़ने के जहाज पर किस देश के सैनिकों ने धावा बोला था, इसका खुलासा नहीं हो सका है। वहीं मालदीव की सेना को कोई भी विदेशी सैनिक नहीं मिला है। मालदीव और भारत के बीच चल रहे तनाव में बुधवार को नया मोड़ आ गया। मालदीव की मीडिया ने स्थानीय मछुआरों के हवाले से दावा किया कि भारत के नौसैनिकों ने उनके जहाज पर धावा बोला और तलाशी ली। इस बयान के बाद मालदीव की सोशल मीडिया में भारत के खिलाफ जहरीले बयान आने शुरू हो गए। इस बीच अब मालदीव के तटरक्षक बल ने इस पूरी घटना का सच बताया है। मालदीव के कोस्ट गार्ड ने कहा कि उन्हें इस बात का पता नहीं चल पाया है कि आखिर किस देश के सैनिकों ने मालदीव के कई जहाजों पर धावा बोलकर उसकी तलाशी ली। मालदीव की सेना मालदीव नेशनल डिफेंस फोर्स ने एक बयान जारी करके कहा कि अभी तक विदेशी सैनिकों की राष्ट्रीयता का पता नहीं चल पाया है। उन्होंने कहा कि कोस्ट गार्ड के जवान जब उस इलाके में पहुंचे तब उन्हें वहां कोई भी विदेशी सैनिक नहीं मिला। मालदीव का असुरुमा तीन मछली पकड़ने वाला जहाज देश के उत्तरी इलाके में भारत की समुद्री सीमा के पास मछली पकड़ रहा था। मालदीव की सेना ने कहा कि हमें इस बात की पुख्ता जानकारी नहीं मिल पाई है कि किस देश के सैनिक मालदीव के जहाजों पर आए थे। भारत ने भी किया था दावे को खारिज। इससे पहले मालदीव के मछली पकड़ने वाले दल ने दावा था कि हथियारों से लैस भारतीय सैनिकों ने धावा बोला और असुरुमा तीन तथा दो अन्य जहाजों की तलाशी ली। भारतीय नौसेना के सूत्रों ने भी साफ कह दिया था कि उनका कोई भी युद्धपोत इस इलाके में नहीं है। वहीं असुरुमा तीन नाव के मैनेजर ने भारतीय सैनिकों पर बेबुनियाद आरोप लगाया था। उसने कहा था कि विदेशी सैनिक थुराया सैटेलाइट फोन को तलाश रहे थे। मालदीव के मछली पकड़ने वाले जहाज के मैनेजर का यह बयान खुद वहां की सेना ने बेबुनियाद पाया है। बता दें कि भारत और मालदीव के बीच तनाव अपने चरम पर है। मालदीव ने भारतीय सैनिकों को अपने देश से चले जाने के लिए कह दिया है। ये सैनिक वहां मदद के लिए तैनात थे। वहीं पीएम मोदी के लक्षद्वीप दौरे के बाद मालदीव के कई मंत्रियों ने जहरीला बयान दिया था। खुद मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू अब चीन की गोद में चले गए हैं और भारत के खिलाफ जहरीले बयान दे रहे हैं। मुइज्जू तुर्की से लड़ाकू ड्रोन विमान खरीदने जा रहे हैं ताकि भारतीय नौसैनिकों पर नजर रखी जा सके। मुइज्जू के कई कदम भारत संग तनाव को भड़का रहे हैं। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।